Hello friend, welcome back to our YouTube channel miningconcept. आज डिफिनेशन सीरीज का थर्ड वीडियो है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डिफिनेशन है जैसे spontaneous heating, incubation period, lag on ignitions, इस टर्म सबको देखेंगे, डिस्कस करेंगे। चलिए पहले हम समझते हैं कि Fire क्या है। चलिए Fire को समझते हैं। Fire, Fire क्या है? एक प्रोसेस है या रैपिड ऑक्सीडेशन है जिसको हम कहते हैं Fire. कोई मटेरियल, जैसे कोई कंबस्टेबल मटेरियल है, उसका रैपिडली जब ऑक्सीडेशन होता है तो उस कंप्लीट प्रोसेस को हम कहते हैं Fire. चलिए एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। कोल मान लेता हूँ, कोल प्लस कोल का जब ऑक्सीडेशन होगा, रैपिडली ऑक्सीडेशन होगा तो Fire देगा। तो इस कंप्लीट प्रोसेस क्या है? Fire है। अब हम दो तरह से Fire को देख सकते हैं, एक स्मोल्डरिंग Fire और एक होता है आपका फ्लेमिंग Fire. स्मोल्डरिंग Fire को समझते हैं। स्मोल्डरिंग Fire का मतलब है कि कोई भी मटेरियल जल रहा है लेकिन विदाउट फ्लेम का जलता हो। जैसे कोल या कोई मटेरियल आप देखे होंगे कि जल रहा है लेकिन उसमें कोई फ्लेम नहीं है, स्लो मोशन में जल रहा है, तब हम उसको कहेंगे स्मोल्डरिंग। और फ्लेमिंग का मतलब है कि कोई चीज़ जल रहा हो, फ्लेम के साथ जलता हो, तब हम उसको कहेंगे फ्लेमिंग Fire. अब दोस्तों नेक्स्ट जो है हम समझेंगे Spontaneous heating को। Spontaneous heating भी एक तरह से आप देखें तो स्मोल्डरिंग Fire ही है। तो चलिए हम देखते हैं Spontaneous heating को। तो Spontaneous heating इसको मैं डिफाइन कर चुका हूँ, आपके स्क्रीन में शो कर रहा होगा, आप चाहे तो इसको नोट डाउन कर सकते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि कोल या कोई भी कार्बनियस मटेरियल जब एक्सपोज हो जाता है, एयर के संपर्क में जैसे आएगा उसका ऑक्सीडेशन शुरू हो जाएगा। ऑक्सीडेशन होगा तो ऑक्सीडेशन एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, उसमें हीट जनरेट होगा। तो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन होगा वैसे वैसे उस इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बढ़ते जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि कोल का टेम्परेचर जो होगा ignition टेम्परेचर क्रॉस कर जाएगा। कोल का जो ignition टेम्परेचर होगा क्रॉस होते ही फायर का रूप ले लेगा। तो कहने के मतलब है कि कोल जो है जब रैपिडली कोल का ऑक्सीडेशन शुरू हो जाएगा तब हीट जनरेट होते होते एक टाइम ऐसा आएगा जो कि फायर हो जाएगा, फायर ले लेगा। तो इस कंप्लीट प्रोसेस को हम कहेंगे Spontaneous heating. एक रिएक्शन के थ्रू आप समझने की कोशिश करते हैं। चलिए, coal plus oxygen heat plus product. इसमें इस रिएक्शन में अर्ली स्टेज में क्या होता है, कोल का जब ऑक्सीडेशन शुरू होता है तो अर्ली स्टेज में कुछ प्रोडक्ट देता है। इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है, तो आप लिख सकते हो carbon monoxide, carbon dioxide plus water vapour, water vapour के रूप में देता है। तो ये तो हो गया अर्ली स्टेज का पहला रिएक्शन। और आगे चल के फिर क्या होगा, coal plus oxygen fire plus product देगा। कहने का मतलब है कि स्टार्ट में ऑक्सीजन, जैसे कोल एक्सपोज हुआ, जैसे कोल एक्सपोज हुआ, हवा के संपर्क में आया, उसका ऑक्सीडेशन शुरू हो गया। ऑक्सीडेशन होगा तो हीट धीरे धीरे हीट बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि कोल का ignition टेम्परेचर जो है क्रॉस हो जाएगा, उस टाइम फायर के रूप ले लेगा। तो फायर ये वाला रिएक्शन मैं शो कर रहा हूँ कि वो लास्ट स्टेज का है जो कि फायर हो गया है। तो दोस्तों Spontaneous heating को हम समझा। अब कोशिश करेंगे कि incubation period क्या है, तो incubation period को समझते हैं। चलिए, तो incubation period क्या है? Incubation period जो है आपका कोल जैसे एक्सपोज हुआ तो फास्ट ऑक्सीडेशन स्टार्ट हुआ और लास्ट ऑक्सीडेशन मतलब कि जहाँ फायर लगा, जिस ऑक्सीडेशन में फायर लगने तक का ऑक्सीडेशन और फास्ट ऑक्सीडेशन का बीच का जो टाइमिंग होगा उस टाइमिंग को हम कहते हैं incubation period. चलिए incubation period को हम रिएक्शन के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। कोल प्लस ऑक्सीजन रिएक्ट करेगा आपका हीट प्लस प्रोडक्ट। प्रोडक्ट मैं पहले ही बता चुका हूँ तो अभी डिस्कस नहीं करेंगे। तो ये फास्ट रिएक्शन है। फिर coal plus oxygen heat plus product, ये second, coal plus oxygen heat plus sorry fire plus product.
तो एनवा रिएक्शन है। कहने का मतलब है कि पहला फास्ट रिएक्शन हुआ, जैसे फास्ट कोल एक्सपोज हुआ और उसका ऑक्सीडेशन शुरू हुआ तो हीट जनरेट हुआ, फिर सेकेंड आया, सेकेंड का ऑक्सीडेशन होगा, फिर हीट जनरेट होगा, तो हीट जनरेट हुआ, फिर थर्ड होगा, फोर्थ होगा, सिक्स्थ होगा, इस टाइप से रिएक्शन होते जाएगा और हीट जनरेट होते जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि कोल का जो है ignition टेम्परेचर क्रॉस कर जाएगा, तो क्रॉस करते ही फायर का रूप ले लेगा। तो इस कंप्लीट प्रोसेस को, इस कंप्लीट पीरियड को हम कहेंगे फर्स्ट और लास्ट फायर तक का जो पीरियड होगा उस पीरियड को हम कहेंगे incubation period. तो इस एनवा रिएक्शन में दिखाया हूँ कि एनवा रिएक्शन में फायर ले लिया है और फास्ट रिएक्शन, इस एन रिएक्शन, एनवा रिएक्शन और फास्ट रिएक्शन का बीच का जो टाइम गैप होगा उसको हम कहेंगे incubation period. अब है दोस्तों lag on ignition. तो चलिए lag on ignition को समझते हैं। हम इस रिएक्शन के थ्रू इसको पहले समझते हैं कि जैसे हीट है और मीथेन एयर का मिक्सचर है, तो हीट जैसे उससे संपर्क में आया, जैसे उसके संपर्क में आया और फायर हो गया, तो इस हीट सोर्स का इसके साथ संपर्क में आना और फायर तक पहुंचना, फायर तक पहुंचना, इस हीट का मीथेन एयर का मिक्सचर के संपर्क में आना और फायर तक पहुंचना, इस कंप्लीट टाइम को, कंप्लीट टाइम को हम कहेंगे lag on ignition. कहने का मतलब है कि एक टाइम गैप है, ऐसा टाइम गैप जो मीथेन एयर या इनफ्लेमेबल गैस का जो एयर के साथ मिक्सचर है उसमें जब हम हीट, कोई हीट सोर्स अप्लाई करेंगे तो अप्लाई होते ही फायर नहीं लग जाता, कुछ टाइम लेता है, उसके बाद उसमें फायर होता है या एक्सप्लोजन होता है। तो पूरा टाइमिंग जो जितना लेता है फायर होने में, उस टाइम को हम कहेंगे लैग ऑफ इग्निशंस। तो दोस्तों आज हमने डिस्कस किया spontaneous heating, lag of ignitions और incubation period. अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किस टाइप से पूछी जाती है। तो चलिए डिस्कस करते हैं।
फर्स्ट नंबर में जो है spontaneous heating of coal due to, कहने का मतलब है कि Spontaneous heating जो होता है किसके चलते होता है, तो क्या ऑक्सीडेशन, रिडक्शंस, आयोनाइजेशंस और हाइड्रेशंस, चार ऑप्शन है। तो हम जैसा कि जानते हैं ऑक्सीडेशंस होता है, तो option number A right. Next है the period of spontaneous heating is not, कहने का मतलब है कि Spontaneous heating जो है heating का प्रोडक्ट कौन नहीं है। तो चलिए देखते हैं option A number heat energy, carbon monoxide B, C number जो है वाटर वेपर और डी है ऑक्सीजन। तो हम जानते हैं कि इस सारा प्रोडक्ट जो है हीट एनर्जी आपका कार्बन मोनोऑक्साइड और वाटर वेपर देता है। तो क्या होगा, Spontaneous heating का प्रोडक्ट नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है तो राइट आंसर डी। नेक्स्ट है incubation period is not related to, किससे रिलेटेड नहीं है incubation period. Crossing point temperature, मतलब कि कोयला का टेम्परेचर जो है उस इन्वायरमेंट का टेम्परेचर को क्रॉस कर रहा है, तो उस टेम्परेचर को हम क्रॉसिंग टेम्परेचर कहते हैं। तो क्रॉसिंग टेम्परेचर से तो रिलेटेड है incubation period, तो ये, ये तो होगा। आपका पैनल साइज, पैनल साइज अगर बड़ा होगा तो इनको incubation period हो थोड़ा बढ़ सकता है, उसमें भी डिपेंड है। तो राइट आंसर इज सी। और कोल ग्रेड, कोल ग्रेड अगर कोल ग्रेड हाई है तो उसका incubation period ज़्यादा होता है। हाई ग्रेड का कोल का incubation period six to nine month होता है और लो ग्रेड कोल का incubation period three to six month होता है। अब देखेंगे time gap between the ignitions and the application of heat source is called. हम जैसा कि समझे हैं कि ऐसा टाइम गैप जो फायर इनफ्लेमेबल एयर मिक्सचर को जब कोई हीट सोर्स उसमें लगता हो तो फायर लगने तक का टाइम जो होता है उस टाइम गैप को हम कहते हैं lag on ignition. तो वही चीज़ है लैग ऑफ ignition ऑप्शन देख लेते हैं, incubation period, lag on ignition, saturation period, gun down over period. तो हम जानते हैं लैग ऑफ ignition, तो option right B is right. तो दोस्तों आज बस इतना ही। जो दोस्त अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट में कुछ ना कुछ ज़रूर लिखें, उससे हमको मोटिवेशन मिलेगी और बहुत जल्द आपसे मिलने की कोशिश करूँगा। Thank you, thank you for watching.